हेलो गाइस, सो आज का टॉपिक है Lymph. तो आज हम देखेंगे कि हमारा Lymph क्या होता है एंड प्लस LymphaticSystem एक ह्यूमन बॉडी में किस तरीके से फंक्शन करता है। So lymph means clear water in Latin. So एक ये लैटिन भाषा है। जनरली हमारा जितने भी साइंस की लैंग्वेज है, जितने भी हम वर्ड्स लेते हैं वो लैटिन लैंग्वेज से लेते हैं, और लैटिन लैंग्वेज में Lymph का मतलब होता है क्लीन या clear water. It is a fluid in the lymphatic vessel. तो Lymph है क्या? Lymph एक फ्लूइड है जो जब लिम्फेटिक वेसल्स के अंदर पहुँच जाता है तब इस फ्लूइड को क्या बोलते हैं हम? Lymph. Next is capillaries have thin pores through which the plasma gets filtered out into intercellular spaces. अब क्या होता है हमारे पास बेसिकली ये, अ, अगर हम देखें तो आपका ये एक चैनल है, आर्टरीज है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड लाती हैं, ये कैपिलरीज में फिर डिस्ट्रीब्यूट होती हैं, और ये कैपिलरीज है जो यहाँ पे, अ, अलग-अलग सेल्स पड़ी हैं, टिश्यूज़ पड़े हैं, तो उनके पास तक ब्लड को सप्लाई कर रहे हैं। और उसके बाद में वहाँ से ब्लड को वापस ये कैपिलरीज उठाती हैं और वापस किसमें डाल देती हैं? वेन में। और ये वेन फिर चले जाती है हार्ट के पास में और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ले जाके हार्ट में डाल देती है ऑक्सीजनेशन के लिए। अब क्या होता है कि ये जो कैपिलरीज हैं, पतली पतली थिन कैपिलरी, सपोज करते हैं कि ये कैपिलरी है, ठीक है। अब इस कैपिलरी के बीच में माइन्यूट पोर्स हैं, छोटे छोटे पोर्स हैं। अब इन पोर्स के अंदर से क्या होता है कि ये प्लाज्मा जो है इसके अंदर ब्लड प्लाज्मा, ये पोर आउट हो जाता है, बाहर निकल जाता है। और इस, अ, प्लाज्मा के अंदर क्या क्या है, अ, ये आरबीसीज है, कुछ डब्ल्यूबीसीज है, वाटर है, प्रोटीन्स हैं, वो सब इस प्लाज्मा के अंदर हैं। तो इन पोर्स के थ्रू सिर्फ आरबीसी को छोड़ के और कुछ एक प्रोटीन्स को छोड़ के काफ़ी सारा फ्लूइड पोर आउट हो जाता है इंटरसेलुलर स्पेसेस में। अब ये सेल्स हैं, मैंने कोशिश की है सेल्स को दिखाने की, तो ये ब्लैक वाली ये सेल्स हैं और ये स्पेस है बीच में, ये कैपिलरी, ये टिश्यू और ये बीच में स्पेस। तो ये इन बीच के टिश्यू में स्पेस में पोर आउट हो जाता है। अब क्या होता है कि और कुछ एक सेल्स होती हैं, जैसे सेल्स के अंदर भी कुछ एक्स्ट्रा फ्लूइड हो जाता है तो वो भी यहाँ पे सिक्रीट आउट हो जाता है। अब ये जो फ्लूइड है इसे कहते हैं हम extracellular fluid, ठीक है। अब ये extracellular fluid lymph के अंदर एंटर हो जाता है, ये हमारी Lymph, और ये Lymph फिर जाके मिक्स हो जाती है वेन के साथ में। अब ये फ्लूइड को हमको निकालना ज़रूरी है, क्यों? क्योंकि अगर ये फ्लूइड यहाँ से ना निकला तो ये जो सेल है या ये जो टिश्यू है या ये जो मसल है जहाँ पे सिक्रीट आउट हो रहा है वो स्वेल अप कर जाएगी। और दूसरा कि यहाँ से सारा का सारा सिक्रीट आउट होता जा रहा है, बाहर आता जा रहा है, तो इसके अंदर भी कमी आ सकती है। तो इसके लिए इस फ्लूइड को वापस सारे के सारे को लेना पड़ता है और वापस वेन के अंदर डालना पड़ता है। तो इस प्रोसेस को, इस काम करने के मैकेनिज्म को कहा जाता है lymphatic system. This fluid is called extracellular fluid which enters the into lymphatic vessels, और यहाँ पे इसको कहा जाता है Lymph. तो जब ये फ्लूइड जब Lymph के अंदर पहुँच जाएगा तो इसे लिम्फेटिक वेसल्स के अंदर पहुँच जाएगा, तब इसे कहेंगे Lymph. So basically every day में हमारे पास कम से कम 20 लीटर जो फ्लूइड है वो वेसल से, ये कैपिलरी से बाहर निकलता है और लगभग 17 लीटर रीअब्जॉर्ब भी कर लिया जाता है वापस यही पोर्स के थ्रू। कुछ एक लगभग, जैसे अगर हम कह रहे हैं कि 20 लीटर तो 17 लीटर वापस रीअब्जॉर्ब हो जाता है, बट अप्रॉक्सीमेटली 3 लीटर्स इस टिश्यू के बीच में रह जाता है यहाँ पे वो फ्लूइड। फिर ये फ्लूइड क्या होता है, this fluid is return back to the blood. अब कैसे return back to the blood होएगा? Lymphatic system के थ्रू। सो अब हम पहले देखते हैं कि पाथ क्या है LymphaticSystem का, कि किस तरीके से LymphaticSystem वर्कआउट हो रहा है। तो सबसे पहले लिम्फेटिक कैपिलरीज हैं, ये कैपिलरीज उस फ्लूइड को लेंगी, वो कैपिलरीज फिर अलग-अलग कैपिलरीज ज्वाइन होंगी और क्या बनाएँगी, लिम्फेटिक वेसल्स बनाएँगी। और सेकंड है, ये जो Lymph वेसल्स होती हैं, ये काफ़ी सारी जो Lymph कैपिलरीज जुड़ने के बाद में Lymph वेसल्स बनेंगी। ये Lymph वेसल्स के पास में होता है Lymph नोड्स। ये Lymph नोड्स क्या होते हैं और कैसे वर्क करते हैं हम ये नेक्स्ट अभी देखेंगे। उसके बाद में काफ़ी सारी Lymph वेसल्स आपस में जुड़ के बनाती है Lymph, लिम्फेटिक डक्ट्स। अब ये लिम्फेटिक डक्ट्स आगे फर्दर एंड होते हैं वेन्स के अंदर। अब ये वेन्स जो हमारी ब्लड लेके जा रही हैं उनके अंदर, तो दो तरह के वेन्स हैं हमारे पास, राइट सबक्लेवियल वेन और लेफ्ट सबक्लेवियल वेन। ओके, तो लिम्फेटिक डक्ट्स भी दो टाइप के होते हैं, एक लेफ्ट थोरेसिक डक्ट होता है और एक राइट थोरेसिक डक्ट होता है। तो उस हिसाब से लेफ्ट के साथ लेफ्ट सबक्लेवियल वेन जुड़ जाती है और राइट के साथ राइट। उसके बाद में ये वेन्स दोनों आपस में कंबाइन होती हैं और ज्वाइन हो जाती हैं वेना कावा में। वेना कावा सबसे बड़ी वेन है जो कि ज्वाइन होती है जाके हार्ट के साथ में। तो ये वेना कावा के अंदर जुड़ जाती हैं ये सारी, और फिर वेना कावा सारा ब्लड ले जाके किसमें डाल देती है, हार्ट के अंदर। सो अब क्विकली देखते हैं डायग्रामेटिक इस सिस्टम से कि कैसे हमारा Lymphatic System वर्क कर रहा है। तो ये हमारा हार्ट है, ये हमारा जो राइट साइड वाला चैम्बर है, ये लेफ्ट साइड वाला चैम्बर है। अब ये आर्टरीज कनेक्टेड है और ये वेन्स हैं, ठीक है। तो उसके बाद में ये आपस में आके जुड़ते हैं कैपिलरीज के अंदर। अब ये कैपिलरीज हैं और कैपिलरीज के अंदर ये डॉटेड जो है, ये, ये जो फ्लूइड है वो सिक्रीट आउट हो रहा है। अब इस फ्लूइड को ये हमारे लिम्फेटिक कैपिलरीज क्या करती हैं, सक आउट करती हैं। और उसके बाद में ऐसी ही ये दो कैपिलरीज फिर आगे ज्वाइन होती हैं किसके अंदर, Lymph वेसल्स के अंदर। जब ये फ्लूइड इस लिम्फेटिक कैपिलरीज के अंदर आ जाता है तो इसे कहा जाता है Lymph. अब ये कैपिलरीज ज्वाइन होंगी Lymph वेसल्स में, ये Lymph वेसल्स आगे फिर स्वॉलन अप हो जाती हैं, फूल जाती हैं और ये कहलाया जाता है Lymph नोड्स। यहाँ पे पाई जाती हैं लिम्फोसाइट्स। लिम्फोसाइट्स यहाँ पे पड़ी होती हैं और ये लिम्फोसाइट्स क्या होती है, ये लिम्फोसाइट्स बेसिकली क्या है, हमारी डब्ल्यू बी सीज थी, उन डब्ल्यू बी सीज ने लिम्फोसाइट्स बनाई हैं और ये ही बेसिकली होती हैं जो फाइट करती हैं किसी पैथोजन के खिलाफ। अब मान लो सपोज करो कि भी हमारी ब्लड के अंदर, हमारी ब्लड सिस्टम के अंदर कोई बैक्टीरिया आ गया या कोई पैथोजन आ गया, तो उस पैथोजन को वो सिक्रीट आउट हुआ होगा इसी के साथ, फ्लूइड के साथ। ये उस फ्लूइड के साथ कैपिलरीज ने, लिम्फेटिक कैपिलरीज ने उसको एब्जॉर्ब कर लिया। अब वो बैक्टीरिया इसके साथ साथ इसके थ्रू होके जा रहा है। जब इसके थ्रू जाता है तो ये लिम्फोसाइट्स उसको आइडेंटिफाई करते हैं और उसको यहीं पे डिस्ट्रॉय कर देती हैं, तोड़ देती हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ से ये Lymph, ये दो लिम्फेटिक वेसल्स आगे ज्वाइन होती हैं लिम्फेटिक डक्ट्स के अंदर। अब इस लिम्फेटिक डक्ट्स में एंट्री होती है लैक्टियल्स की। अब विलाई है जो हमने डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर देखा है कि विलाई होता है हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन के वॉल्स के पास। तो ये स-, अ, विलाई क्या करता है, अ, यहाँ पे ल-, अ, ये लैक्टियल सेल्स होते हैं, Lymph वेसल्स होते हैं, लैक्टियल वेसल्स, इसके अंदर एब्जॉर्ब होता है फैट। तो जो हमारी ब-, जो हम फूड खाते हैं उस फूड के अंदर जो फैट्स होते हैं वो लैक्टियल्स के अंदर एब्जॉर्ब हो जाते हैं और वो फैट फिर ब्रेक डाउन करके पहुंचा दिया जाता है वापस लिम्फेटिक डक्ट्स के अंदर। यहाँ पे लिम्फेटिक डक्ट्स के अंदर आने के बाद में उस फैट को पहुंचा दिया जाता है ब्लड स्ट्रीम के अंदर। तो दो लिम्फेटिक डक्ट्स आपस में ज्वाइन होते हैं और उसके बाद में ये जो हमने पहले देखा सबक्लेवियल वेन्स बनती है, वो वेन्स बनती है और उसके बाद में वो एंड हो जाती है वेना कावा में। और ये वेना कावा थी जो हार्ट तक ज्वाइन हो जाती है। उसके बाद आता है हमारा कि ये जो हमारे लिम्फेटिक डक्ट्स हैं ये कितने टाइप के हैं या हमारे कहते हैं Lymph ऑर्गन्स के अंदर जो आते हैं। तो हमारे tonsils, thymus, thoracic duct, spleen, Peyer's patches. Tonsils आपके नेक्स्ट नेक जो होता है आपका गला है उसके साइडों में प्रेजेंट है। उसके बाद में थाइमस जो आपका बेसिकली चेस्ट रीजन में होता है। उसके बाद में ये थोरेक्सिक डक्ट है जहाँ पे सारी की सारी लिम्फोसाइट्स को डाला जाता है इन बेसिकली इन सभी डक्ट्स के अंदर। सो, उसके बाद में बात आती है हमारी ये है थाइमस। तो थाइमस हमारा चेस्ट रीजन में है। उसके बाद में थोरेक्सिक डक्ट आ गया। स्प्लीन है, स्प्लीन एक ऑर्गन होती है यहाँ पे छोटी सी, हमारे एक फिस्ट जितनी, हमारे एक मुट्ठी के साइज जितनी ये स्प्लीन होती है। और ये बेसिकली होती है हमारे स्टमक के बैक साइड में और ये फंक्शन करती है बेसिकली जितनी भी डेड आरबीसी है और डब्ल्यूबीसी है, ये लिम्फोसाइट्स हैं, इनको स्टोर करने का काम करती है। सो, उसके बाद में आता है हमारा पेयर्स पैचेस। ये पेयर्स पैचेस मिलते हैं हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन की वॉल्स के अंदर। तो स्मॉल इंटेस्टाइन के पास पेयर पैचेस होते हैं। तो बेसिकली ये सारे के सारे हैं हमारे लिम्फेटिक डक्ट्स और लिम्फेटिक ऑर्गन्स, और इन्हीं के पास हमारे ये सारे के सारे स्टोर होता है हमारा Lymph, और फिर यहाँ से पहुँचाया जाता है वेन्स के अंदर। सो, अब कई बार होता है कि हमारी ये टॉन्सिल्स होते हैं, ये स्वॉल अप हो जाते हैं, सूज जाते हैं। तो कई बार हमारे क्या होता है जो आगे फर्दर डिस्पैच नहीं हो पाता है, पूरा Lymph पहुंचा ही नहीं पाते हम वेन्स तक। तो क्या होता है ये हमारा जो लिम्फेटिक डक्ट्स हैं ये सूज जाते हैं, स्वेल अप हो जाते हैं। तो ये हमें बताते हैं कि भी कैसे ना कैसे करके क्या आ गया, कुछ एक लिम्फेटिक नोड्स कह लो, यहाँ पे कुछ ऐसे पैथोजेंस आ गए हैं जो इन्फेक्शन हो रहा है, जिनकी वजह से ये ज़्यादा, जितना ज़्यादा यहाँ पे इन्फेक्शन होएगा उतना ही ज़्यादा क्या आएंगे, लिम्फोसाइट्स आएंगे, और जितने लिम्फोसाइट्स ज़्यादा आएंगे तो ये रीजन भी स्वेल अप करता जाएगा। जब ये रीजन स्वेल अप करेगा तो ऑटोमेटिकली टॉन्सिल्स भी स्वेल अप हो जाते हैं। तो जैसे ही आप किसी डॉक्टर के पास जाते हो तो वो फटाफट देखता है, आपका मुंह खुलवा के देखता है, मुंह चेक करता है। तो वो यही चेक करता है कि ये जो टॉन्सिल्स हैं क्या इनका साइज़ तो बड़ा नहीं हो गया है। गले की तरफ हाथ लगा के भी चेक करता है कि भी कहीं इसका साइज़ बड़ा तो नहीं हो गया है, स्वलप तो नहीं हो गया। अगर ये हो गए तो which means कि भी आपके ब्लड में क्या था, कोई इन्फेक्शन था। तो ये बेसिकली हमारे पूरे जो बॉडी है उसके अंदर पूरे के अंदर हमारा Lymphatic System डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। तो ये था हमारा Lymphatic System के बारे में। अब देख लेते हैं इसके फंक्शंस क्या हैं। तो बेसिकली तीन फंक्शंस हैं। पहला है क्लियर्स Lymph, जो extracellular fluid है हमारा, ये extracellular fluid जो निकला था यहाँ पे, उस सारे के सारे को क्या करेगा, वो क्लियर करेगा कि कहीं ना कहीं किसी भी टिश्यू के बीच में, किसी भी सेल के पास में कोई तर, किसी भी तरीके का कोई, अ, ये फ्लूइड बचा ना रह जाए, क्योंकि वो अगर बचा रह गया तो फिर स्वेल अप हो जाएगा वो ऑर्गन। उसके बाद में दूसरा हेल्प इम्यूनिटी, तो इम्यूनिटी बढ़ाता है। इम्यूनिटी क्या होती है हमारी, किसी भी डिजीज़ को फाइट, फाइट अगेंस्ट करने वाली हमारी सिस्टम। तो किसी भी डिजीज़ के अगेंस्ट फाइट करते हैं इम्यूनिटी, क्यों? क्योंकि हमारे पास लिम्फोसाइट प्रोड्यूस होती है और ये लिम्फोसाइट किल कर देती है किसी भी पैथोजन को। दूसरा, अ, तीसरा हमारे पास यहाँ पे, अ, इसका फंक्शन है ट्रांसपोर्ट्स the fat. तो जो फैट हमारा एब्जॉर्ब हुआ था इंटेस्टाइन के अंदर, उस फैट को, ये फैट हमारा ब्लड कैपिलरीज में, आर्टरीज में मिक्स नहीं हो पाता क्योंकि इसका साइज़ बहुत बड़ा था। तो इसको लैक्टियल्स के थ्रू होके इसके साइज़ को ब्रेक किया जाता है, छोटा किया जाता है, उसके बाद में इसको डाल दिया जाता है ब्लड स्ट्रीम्स के अंदर। तो ये तीन फंक्शंस थे बेसिकली हमारे Lymph के। So that's all for the topic lymph. So I hope ये आपको समझ में आया होगा एंड क्लियर हो गया होगा आपको topic lymph. So if you done that, please like the video and subscribe to the channel. Thank you guys.